ये Lahsun me hone wale rog और ये आप देख सकते हैं ट्रीटमेंट के बाद से हमारा लहसुन किस तरीके से दिखता है। सलाम नमस्ते जय हिंद दोस्तों, स्वागत है मेरे इस video में। इस video में मैं आपको बताऊंगा और दिखाऊंगा कि लहसुन में होने वाले पितरा रोग, जिसे अन्य शब्दों में और भी बहुत सारे नाम से जाना जाता है। जैसा कि आप video में देख रहे हैं कि हमारा जो लहसुन है कितना कमज़ोर और बिल्कुल पीला और बिल्कुल हल्का हो चुका है। इस रोग से हमारे किसान भाई तो परेशान होते ही होते हैं, साथ में अन्य वो छोटे गृहस्थ भी परेशान होते हैं जो छोटे कियारियों में भी लहसुन की बुआई किए रहते हैं।
लगा दी।
तो चलिए दोस्तों, मैं इस video में आपको बताऊंगा कि अगर आपके भी लहसुन में ये रोग है, आपका भी लहसुन काफ़ी पतला और पीला हो चुका है, कमज़ोर हो चुका है, तो उसमें कौन सी दवाई डालें।
नहीं आधा बहुत ज़्यादा हो जाई नुकसान करी।
तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप इस video में देख रहे हैं, मैं एक पाउडर का पैकेट लिया हूं जो कि मैं इसे पानी में डाल के घोलूंगा और यही वो दवाई है जो आपके इस लहसुन को रोग को रोकेगा और ख़त्म भी करेगा।
दा।
तो जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, मैं इस पुड़िया को एक लगभग दो लीटर के पानी में मैं इसको घोल बना रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा लहसुन की कियारियाँ नहीं है, लगभग चार ही कियारियाँ है, लगभग एक। दोस्तों ये दवाई बहुत ही सस्ती है, आप एक पैकेट लगभग अपने बाज़ार से 20 से 30 रुपए के बीच में आप खरीद सकते हैं और ये दवाई जो है ये पाँच कट्ठे लहसुन के लिए पर्याप्त और काफ़ी है। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, मैं एक एक्सप्रे बॉक्स में इस लिक्विड को भर दिया हूँ। आपको जैसा आपके मुनासिब आप समझो, आप चाहें तो मशीन का भी उपयोग कर सकते हो, लेकिन मेरे पास ज़्यादा लहसुन की उपज नहीं है, मेरे पास चार ही कियारियाँ, इसलिए मैं इस एक्सप्रे का यूज़ कर रहा हूँ आपको दिखाने के लिए। दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, हम छोटे यूट्यूबर का भी सपोर्ट करें, क्योंकि ऐसे video बनाने में बहुत वक्त लगता है और ये video बिल्कुल रियल होती है जो हम आपको इस प्रयोग को करके दिखाते भी हैं। तो video के लास्ट तक बनिए और पूरा video देखिए। इस video में हम दिखाएंगे कि दवाई डालने के बाद से 10 से 12 दिनों के बीच में क्या अंतर आता है और क्या फ़ायदा होता है। तो मैंने दवाइयों को अपने खेत में छिड़क दिया है और देखिए कि रिजल्ट क्या होता है। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, 10 से 12 दिनों के भीतर ही हमारा लहसुन कितना हरा भरा और काफ़ी स्वस्थ हो चुका है। ये काफ़ी मोटा हो चुका है और जो पीली पत्तियां हैं वो भी इसके गिर चुके हैं। तो दोस्तों आपके भी खेत में अगर ये वाले रोग हैं, आपके लहसुन में ऐसी बीमारियां हैं, तो आप सबसे सस्ता और सबसे अच्छा ये दवाई मैं अभी तक जहां तक है मैं खुद प्रयोग करके इसका उपयोग और अंतर देख लिया हूं। तो दोस्तों आप हमें सपोर्ट कीजिए ताकि हम ऐसे ही गार्डन और एग्रीकल्चर से संबंधित हम आपको ढेर सारा video ला सके जो कि रियल video हो।
क्योंकि यहाँ पे यूट्यूब पे ऐसे बहुत सारे फेक गार्डनर हैं जो अन्य ऐसे किसानों को ही गुमराह करते हैं और छोटे गार्डनर को भी। video पसंद आई हो तो एक लाइक कीजिएगा, अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।